नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel R J nursing academy पर। फ्रेंड्स, आज बात करने वाले इमेज बेस्ड क्वेश्चंस के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इमेज बेस्ड क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। तीस से चालीस क्वेश्चंस आपको नॉर्सेट के अंदर यहाँ पे इमेज बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, जिसमें से जो वीडियो मैं आपको बता रहा हूँ, जो इमेज बेस्ड क्वेश्चंस आपको बता रहा हूँ, उनमें से बीस से तीस क्वेश्चंस आपको यहाँ से आपको डायरेक्ट मिलने वाले हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है, क्योंकि पूरा इमेज बेस्ड क्वेश्चंस प्रीवियस जो भी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है उनसे रिलेटेड है और ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चंस की अगर बात करें तो फर्स्ट डायग्राम आप यहाँ पे देख सकते हो, एक पेशेंट यहाँ पे लेटा हुआ है और एक जो नर्स या डॉक्टर है जो यहाँ पे सी पी आर प्रोवाइड कर रही है। तो ये कौन सा प्रोसीजर है? सी पी आर प्रोसीजर, इसे इसको याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पेशेंट है, इसको यहाँ पे कुछ प्रोसीजर किया जा रहा है, तो कौन सा प्रोसीजर है? Head tilt chin lift. Okay, ये प्रोसीजर किस लिए किया जाता है? कोई भी अगर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, ओके, उसके लिए यहाँ पे ये प्रोसीजर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो, एक पेशेंट है, उसको पीछे से जो डॉक्टर या नर्सेज है वो यहाँ से सपोर्ट कर रही है। ओके, नर्सिंग ऑफिसर यहाँ से सपोर्ट कर रहा है, तो इसको बोलते हैं हेमलिच मैन्यूवर या एब्डोमिनल थ्रस्ट मैन्यूवर। इसको Heimlich manoeuvre plus abdominal, okay, abdominal thrust manoeuvre, okay, thrust manoeuvre भी बोलते हैं, सेकेंड नाम इसका है। नेक्स्ट जो आप देख रहे हो इसको बोलते हैं jaw thrust manoeuvre, okay, jaw thrust manoeuvre. तो इसका भी जो पोजीशन है वो आप देख सकते हो, जो यहाँ पे थंब है ये नोज के पास रहता है और जो फर्स्ट फिंगर है ये आपके यहाँ पे जो होठ है इसके पास में रहता है, और जो थ्री फिंगर्स है, लास्ट थ्री फिंगर है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। इस प्रकार से पोजीशन को लिया जाता है jaw thrust manoeuvre. Next questions जो आप यहाँ पे देख सकते हो, एक चाइल्ड है उसको सपोर्ट किया जा रहा है, ये है, इसको बोलते हैं two finger techniques in single rescue. ये सी पी आर प्रोसीजर है। ओके, सी पी आर प्रोसीजर किया जा रहा है, एक चाइल्ड या इन्फेंट है, इन्फेंट को सी पी आर प्रोसीजर किया जा रहा है, two finger techniques in single rescue. यदि सिंगल रेस्क्यू है तो टू फिंगर टेक्निक्स किस प्रकार से किया जाता है आप यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे एक इन्फेंट है, चोकिंग या इन्फेंट है चोकिंग के अंदर, तो उसको हो जाता है, तो इस प्रकार से वो प्रोसीजर किया जाता है। नेक्स्ट ये क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पे प्रीवियस एग्जाम में ऐसा क्वेश्चंस भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ओके, प्रीवियस एग्जाम में ऐसा क्वेश्चंस पूछा गया तो इसको भी याद रख लेना है। ये किस प्रकार का डायग्राम है? C and E techniques. Okay, C and E techniques. Next जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे सी पी आर का जो रेशियो रहता है और जो टू रेस्क्यू सिंगल रेस्क्यू कितना रेशियो दिया जाता है एडल्ट चाइल्ड और इन्फेंट के अंदर, यहाँ पे आपको इन्फेंट है। ओके, इन्फेंट। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ एडल्ट को किसको बोला जाता है। अबाउ एट ईयर जो पेशेंट होता है उसको बोला जाता है एडल्ट। चाइल्ड होता है one to eight year, okay, और इन्फेंट होता है below to one to eight year, okay. एक साल से छोटा जो बच्चा होता है उसको इन्फेंट बोला जाता है। कंप्रेशन और पर मिनट कितना होता है, one hundred to one hundred twenty per minutes, तीनों में सेम होता है। सिंगल रेस्क्यू के अंदर अगर एडल्ट की बात करें तो थ्री रेशियो टू यहाँ पे दिया जाता है, और टू रेस्क्यू हो तभी थर्ट सॉरी थर्टी रेशियो टू, और यहाँ पे भी थर्टी रेशियो टू दिया जाता है। चाइल्ड की अगर बात करें, चाइल्ड में अगर सिंगल पर्सन है, सिंगल पर्सन है, सिंगल रेस्क्यू है तो तीस अनुपात दो, और अगर टू रेस्क्यू है तो पंद्रह अनुपात दो यहाँ पे दिया जाता है सी पी आर। और इन्फेंट के अंदर सिंगल रेस्क्यू है तो तीस अनुपात दो और टू रेस्क्यू है पंद्रह अनुपात दो के रूप में यहाँ पे सी पी आर दिया जाता है। तो ये आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस एक या दो क्वेश्चंस आपको हंड्रेड परसेंट वहां पर देखने को जरूर मिलेगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पिछली बार क्वेश्चन पूछा भी गया था। ये एक डिफिब्रिलेटर मशीन है, ओके, इसको याद रख लेना है। इस ये डिफिब्रिलेटर मशीन है, ओके, ये मॉनिटर नहीं है, ओनली डिफिब्रिलेटर मशीन है, क्योंकि इसमें जो दो आप यहाँ पे देख सकते हो, इसमें जूल का ऑप्शंस भी आपको दिखाई दे रहा है, कितना करंट प्रोवाइड करवाया जाता है, पूरा इसके अंदर यहाँ पे डाटा दिया गया है। नेक्स्ट है ये वाला जो आप देख सकते हो आई सी you monitor है, ओके, इसमें आई सी यू के अंदर ये मॉनिटर यूज किया जाता है, जिसके अंदर यहाँ पे आपको पल्स भी देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको इसका जो एस पी ओ टू है, जो ऑक्सीजन है वो भी प्लस बी पी और यहाँ पे जो रेस्पिरेशन है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से इसमें पूरा मॉनिटर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर ऐसा आपको यहाँ पे डायग्राम आता है तो इसको बोलते हैं I C U monitor, okay. Next अगर बात करें तो ये किस प्रकार का डायग्राम है, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसको बोला जाता है syringe pump, okay, syringe pump. Syringe pump का यूज क्या होता है, सिरिंज पंप एक्यूरेट जो डोज ऑफ ड्रग्स की प्रोवाइड करने के लिए इसका यूज किया जाता है। जैसे कोई भी पेशेंट है उसको अगर एड्रिन सोरा नोरेड प्रोवाइड किया जाता है, नोरेड का अगर इन्फ्यूजन देना है तो इस प्रकार से इसमें नोरेड का इन्फ्यूजन बना के जो फिफ्टी एम एल की सिरिंज है इससे यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया जाता है। एक्यूरेट जो डोज है वो इससे प्रोवाइड किया जाता है, उसको बोलते हैं सिरिंज पंप। नेक्स्ट नेक्स्ट आपको सामने देखने को मिल रहा है ई सी जी मशीन, ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ई सी जी मशीन है, तो हर एक हॉस्पिटल में ये आपको देखने को मिल जाएगा ई सी जी मशीन। नेक्स्ट वेंटिलेटर, तो वेंटिलेटर आपको याद रखना है, वेंटिलेटर का जो ऑप्शन है आपको इसमें क्लिक कर लेना है, वेंटिलेटर। नेक्स्ट ये किस प्रकार का पाइप है, तो ये वेंटिलेटर के यहाँ पे लगने वाला वेंटिलेटर सर्किट है, तो इसको भी आपको याद रखना है। ये एम्स दिल्ली के अंदर पहले क्वेश्चंस पूछा गया है। ओके, एम्स दिल्ली में ये क्वेश्चंस पूछा गया था नॉर्सेट से पहले। ओके, नॉर्सेट से पहले ये क्वेश्चंस पूछा गया है वेंटिलेटर सर्किट, जो कि दो हज़ार अठारह के अंदर AIIMS Delhi sorry AIIMS Rishikesh और एम्स जोधपुर का जो एग्जाम हुआ था उसके अंदर भी ये क्वेश्चंस पूछा गया था। एम्स दिल्ली के अंदर भी ये क्वेश्चंस पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, ये क्या चीज है, ये आपको याद रखना है, Bain circuit. Okay, Bain circuit है, ये इसका भी जो कोविड के टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट इसका यूज हुआ था। ये hundred percent of oxygen provide करने के लिए इसका यूज किया जाता है। कोई भी पेशेंट है उसको शिफ्ट करने के लिए एक वार्ड से दूसरे वार्ड में कोई भी प्रोसीजर के लिए उसको शिफ्ट करने के लिए इसका भी यूज किया जाता था। Okay, Ben circuits. Next, इसको क्या बोला जाता है, ये एक प्रकार का डिवाइस है जो कि आपका जो वेंटिलेटर सर्किट है उसके बीच में इसको प्रोवाइड किया जाता है, जिसका इसको नाम है H M E filter. Okay, H M E filter, जिसका यूज किस प्रकार से होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जो एच एम ई फिल्टर है वो इस प्रकार से यूज किया जाता है, जैसे एक पेशेंट है, इसको ऑक्सीजन वेंटिलेटर पे है और इसका जो इधर वेंटिलेटर सर्किट है उसमें पहले इसका यहाँ पे कनेक्ट करने के लिए इसका यूज किया जाता है, उसको बोलते हैं H M E filter. Next question है जो आपके सामने है वो ये किस प्रकार की जो मशीन है, ऐसे क्वेश्चंस आपको डायग्राम में वहां पे देखने को मिलेगा। डायरेक्ट ऐसा डायग्राम आपको दिखाई देगा और उसको यहाँ पे क्वेश्चंस होगा, identify this diagram, identify this diagram. Okay, identify this diagram. तो इस प्रकार से क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा और आपको उसका आंसर वहां पे देना है चार ऑप्शंस देखकर। तो इसका आंसर है dialysis machine. Okay, dialysis machine. Next किस प्रकार की मशीन है ये भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, किस प्रकार की मशीन है, तो ये किस प्रकार की है इसको बोलते हैं U S G machine. Okay, U S G machine जो अल्ट्रासाउंड सोनोग्राफी मशीन है इसको ही बोला जाता है यू एस जी मशीन। आपको डायग्राम याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट पहले डायग्राम आपको देखना है, डायग्राम किस प्रकार का है वो आपको याद रखना है, डायग्राम को ही आपको याद रखना है। तो इसका नाम है यहाँ पे एफेरेसिस मशीन। एफेरेसिस मशीन का यूज क्या होता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो एफेरेसिस मशीन का यूज होता है, an apheresis machine is a device which receive a blood removed from a patient or donor body and separate it into the various component Compound component, plasma, platelets, white blood cells, red blood cells. Depending on the reason for apheresis, one of these components is isolated and collected by the instrument. Okay, और while the other are returned to the body, donor's body. मतलब ये क्या होता है कि कोई भी पेशेंट होता है उसे कोई डोनर कोई ब्लड डोनेट करता है तो उसका अगर अपने को प्लाज्मा या प्लेटलेट्स की रिक्वायर्ड है, ओके, प्लेटलेट्स ही डोनेट कर रहा है तो अदर जो प्लेटलेट्स को ये मशीन अलग कर लेती है, ओके, और फिर जो रिटर्न जो ब्लड होता है उसको वापस डोनर की बॉडी पे पहुंचा दिया जाता है। इस प्रकार की ये मशीन है। मतलब अलग जो फ्लूइड अपने को रिक्वायर्ड है, जो प्लेटलेट्स, प्लाज्मा और जो भी अपने को रिक्वायर्ड है उसको यहाँ पे रख लिया जाता है और अदर जो फ्लूइड बचता है जो उसको वापस बॉडी में ट्रांसफ्यूज कर दिया जाता है इस मशीन के द्वारा, तो इसको बोलते हैं एफेरेसिस मशीन। नेक्स्ट, ये डायग्राम भी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा गया था, ये भी AIIMS NORCET के अंदर इसका क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलता है। ये किस प्रकार का डायग्राम है, इसको बोलते हैं T P N, okay, T P N, total parenteral nutrition, total parenteral nutrition, T P N bag. Next, ये जो डायग्राम है ये आपको याद रखना है, ये किस प्रकार का डायग्राम है, ये केनुला है, आईवी केनुला है सारे, इसमें अलग अलग कलर कोडिंग होता है। फोर्टीन नंबर का जो होता है वो ऑरेंज, सिक्सटीन नंबर का ग्रे, सेवनटीन नंबर का व्हाइट होता है, ओके, और एटीन नंबर का ग्रीन, ट्वेंटी नंबर का यहाँ पे होता है रेड कलर, और ट्वेंटी टू नंबर सॉरी या पिंक कलर होता है, ट्वेंटी नंबर का पिंक कलर होता है, ट्वेंटी टू का ब्लू होता है, ट्वेंटी फोर का येलो होता है और ट्वेंटी सिक्स का यहाँ पे वॉयलेट कलर होता है। तो इसकी जो फ्लो रेट है वो भी बात कर लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, अगर इसकी फ्लो रेट की बात करें तो चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस और छब्बीस, तो orange, grey, green, pink, blue, yellow और वायलेट। ओके, तो इनकी फ्लो रेट आप यहाँ पे देख सकते हो। मैं इसका यूज बता देता हूँ। ऑरेंज का ट्रोमा या सर्जिकल जो भी प्रोसीजर होते हैं उसके लिए यूज किया जाता है, और जो ग्रे कलर सोलह नंबर है उसका ट्रोमा या सर्जिकल प्रोसीजर के लिए, और जो अट्ठारह नंबर जो कैनुला है उसको ट्रोमा क्विक ब्लड ट्रांसफ्यूजन, तो जो भी ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाता है वो अट्ठारह नंबर के कैनुला के अंदर यहाँ पे किया जाता है। और बीस नंबर का जो कैनुला है पिंक कलर का वो नॉर्मल आईवी और ब्लड ट्रांसफ्यूजन के लिए किया जाता है। ब्लू कलर का चिल्ड्रन और ओल्डर एडल्ट के लिए यूज किया जाता है बाईस के लिए, और चौबीस जो येलो है नियोनेट्स, चिल्ड्रन और ओल्ड एल्डरली के लिए, और छब्बीस यहाँ पे आपको नियोनेट्स के लिए स्पेशली यूज किया जाता है। तो ऐसे इनका अलग अलग इंडिकेशंस है जिसको आपको यहाँ पे याद रख लेना है। नेक्स्ट अगर बात करें ये जो डायग्राम है ये किस प्रकार का डायग्राम है आप देख सकते हो, I V infiltration. Okay, I V infiltration है, ये आपको याद रखना है क्योंकि ऐसे ही आपको डायरेक्ट एग्जाम में वहां पे पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये किस प्रकार का डायग्राम है, तो इसका राइट आंसर है हीमेटोमा। Okay, haematoma. Next है ये किस प्रकार का डायग्राम है, इसको बोला जाता है फ्लेबाइटिस। तो आपको यहाँ पे देख सकते हो इसमें जो डायग्राम है इसमें फ्लेबाइटिस ऑप्शंस दिखाई। नेक्स्ट जो डायग्राम है ये आप देख सकते हो टोनिक्वेंट्स जिसको बोला जाता है, ये भी क्वेश्चंस पूछा गया है एग्जाम में। नेक्स्ट जो दो डायग्राम आपके सामने दिखाई दे रहा है इसमें फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट है बीटी सेट और सेकंड है आईवी सेट। दोनों में डिफरेंस क्या होता है, इसमें जो बीटी सेट होता है इसमें यहाँ पे जो फिल्टर मतलब उसको ब्लड को फिल्टर करने के लिए इसका यूज, मतलब यहाँ पे छलनी के रूप में एक यहाँ पे फिल्टर लगा होता है। ओके, और यहाँ पे इसमें कुछ भी नहीं होता है। ओके, फिल्टर नहीं होता है, इसमें फिल्टर होता है। इसको बोला जाता है बीटी सेट और इसको बोला जाता है आईवी सेट। नेक्स्ट डायग्राम जो आप देख सकते हो, फर्स्ट है मैक्रो ड्रिप और माइक्रो ड्रिप। मैक्रो ड्रिप में कितना एम एल पर सॉरी ड्रॉप पर एम एल जा सकता है, मैक्रो ड्रिप में ten to twenty drop per M L, micro drip में sixty drop per M L. Okay, तो इस प्रकार से इनका भी आंसर देख सकते हो। नेक्स्ट जो डायग्राम है ये है सेंट्रल लाइन, जिसमें तीन अलग अलग पोर्ट होते हैं, इसको बोला जाता है सेंट्रल लाइन। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है double lumen catheter. Okay, double lumen catheter, double lumen आप देख सकते हो। नेक्स्ट जो peripheral inserted central catheter P I C C, peripherally inserted central catheter, जो कि वेन के द्वारा डायरेक्ट यहाँ से इंसर्ट किया जाता है और आपका यहाँ पे सुपीरियर जो वेना केवा है यहाँ पे डायरेक्ट इसमें इंसर्ट कर दिया जाता है। तो ये वेन के थ्रू जाता है डायरेक्ट, पी आई सी सी के नाम से इसको बोला जाता है, P I C C. Okay, next non tunnelled central venous access device, okay, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट है कीमोपोर्ट के नाम से इसको बोला जाता है, कीमोपोर्ट, जिसमें आप यहाँ पे देख सकते हो, ऐसा डायग्राम आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है एपिड्यूरल कैथेटर। ओके, इस प्रकार का कैथेटर होता है एपिड्यूरल कैथेटर, जो कि डायरेक्ट यहाँ से इसको इंसर्ट। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये देख सकते हो, non invasive haemodynamic assessment, okay, जिसको सी वी पी मेजरमेंट के नाम से भी जाना जाता है, ऐसा इसका डायग्राम है, आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफ्यूजन। डिफ्यूजन क्या होता है? डिफ्यूजन हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन सोल्यूट का सोल्यूट का हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर मूवमेंट करना ही डिफ्यूजन कहलाता है। तो इस प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जाता है। नेक्स्ट सेकंड है ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस क्या होता है? इसमें होता है सोलवेंट का सोलवेंट का हाई सोलवेंट का हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की ओर मूवमेंट करना In a semi permeable membrane. Semi permeable membrane को क्रॉस करते हुए इसमें हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन का की ओर बढ़ता है सोलवेंट का, और उसमें होता है सोल्यूट का। ओके, तो इस प्रकार से इनका डिफरेंस आप याद कर सकते हो। उसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है ई टी ट्यूब, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। E T tube two types की होती है, कफ्ड और नॉन कफ्ड, दो प्रकार की होती है, एक तो कफ्ड होती है, एक नॉन कफ्ड होती है। तो कफ यहाँ पे होता है जो फिक्स करने के लिए इसको यूज किया जाता है, cuffed of non cuffed endotracheal tubes. Next next है C S C A double S cast tube. Okay, ये भी सिमिलर उसके ही होती है, कास्ट ट्यूब के नाम से इसको जाना जाता है। नेक्स्ट है pressure aneroid manometers. Okay, pressure aneroid manometers, ऐसे डायग्राम को आपको याद कर लेना है, इसका नाम है pressure aneroid manometers. Next है Magill forceps. Okay, Magill forceps जो कि डायग्राम आप यहाँ पे देख सकते हो, इसका कर्व्ड फोर्सेप्स के नाम से भी इसका अलग है, Magill forceps. Okay, next diagram है लेरिंगोस्कोप। लेरिंगोस्कोप बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे इसमें लाइट का ऑप्शंस भी रहता है, लाइट यहाँ से जलती है। ओके, इसके अलग अलग कर्व्ड जो ब्लेड्स होती है वो भी अलग होती है। नेक्स्ट इसकी ब्लेड के बारे में बात कर लेते हैं। जो ब्लेड है फर्स्ट मिलर और मेक, मिलर स्ट्रेट ब्लेड्स होती है। ओके, और जो मेक होती है वो कर्व्ड होती है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट नेक्स्ट है tracheostomy tube. Okay, tracheostomy tube जो कि डायग्राम आपको सामने दिख रहा है। नेक्स्ट है stellate stellate and bougie. Okay, दो है, ये डायग्राम आपको याद रखना है, स्टिलेट और बोजी। नेक्स्ट है चेस्ट ड्रेनेज सिस्टम, पूरा जो सिस्टम आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये किस, नेक्स्ट अगर डायग्राम की बात किए तो ये किस प्रकार का डायग्राम है, थोरासेंटेसिस। थोरासेंटेसिस है जो कि डायग्राम आप आराम से इसको पहचान सकते हो। नेक्स्ट है P E G bag. Okay, P E G bag क्या होता है? A percutaneous endoscopic gastrostomy is a procedures to place a feeding tube. P E G bag है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये इसे फीडिंग ट्यूब यहाँ पे कनेक्ट की गई है, इसको बोलते हैं percutaneous endoscopic gastrostomy. Okay, P E G bag. Next Sengstaken Blakemore tube. Okay, जिसमें अलग अलग पोर्ट्स होते हैं, gastro gastric balloon ports, gastric aspiration ports और इसोफेजियल बेलोन पोर्ट्स, जिसमें यहाँ पे होता है इसोफेजियल बेलोन और गेस्ट गैस्ट्रिक बेलोन। ओके, तीन प्रकार के पोर्ट्स होते हैं और यहाँ पे दो बेलोन अलग अलग प्रकार के यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट है Minnesota tubes. Okay, Minnesota tubes भी होती है, सिमिलर ही होती है, थोड़ा डिफरेंट होता है।
नेक्स्ट है single lumen tubes. Okay, single lumen tubes जो आप इसको लेवेंस के नाम से जाना जाता है। ओके, जो आप यहाँ पे इसमें आराम से देख सकते हो। Nasogastric tubes for decompression. Okay, तो नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब्स जो आप देख सकते हो स्लैम सम्स ट्यूब्स टू ल्यूमन्स होते हैं इसके अंदर, आप यहाँ पे देख सकते हो लार्ज और स्मॉल पिगटेल्स इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट है Schlemm double lumen pump. Okay, जिसमें मोस्ट कॉमन नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब्स इसी को बोला जाता है, जो कि साइज चौदह से अठारह फ्रेंच के यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। Used for the irrigation of the stomachs and tube feeding. Next है लेवेकुलेटर ट्यूब्स। लेवेकुलेटर ट्यूब्स का यूज क्या है? An orogastric tubes with a large suction lumens and smaller lavage lumens that provide continuous suctions because irrigation solution enter the lavage lumens while stomach contents are removed through the suction lumen, used to remove toxic substance from the stomachs. Okay, stomach से toxic substance को remove करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। इस ये double lumen naso naso intestinal tubes जिसको मिलर एबोट ट्यूब के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है एनजी ट्यूब, नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब्स जो अलग अलग साइज के आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। ओके, तो फ्रेंड्स ये थी पूरी ट्यूब्स जो कि पूरा मैंने आपको बता दिया है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार से नेक्स्ट टॉपिक लेके। तो चल बाय बाय।